बच्चों, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल StudyOn। तो बच्चों, आज की इस वीडियो में हम आपको छिंदवाड़ा विश्वविद्यालय जी के बीए द्वितीय वर्ष जो है बीए द्वितीय वर्ष के जी हाँ सेकेंड ईयर वालों के विषय आपका जो आधार पाठ्यक्रम है उसका हम आपको प्रथम प्रथम जो प्रश्न पत्र है आपका उसका संपूर्ण सॉल्यूशन आपको इस वीडियो में प्रोवाइड करने वाले हैं। साथ ही बच्चों, हम आपको बताने वाले हैं कि आप कैसे इसके सॉल्यूशन का पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। और हम आपको बता दें कि जो आपका बीएससी प्रथम वर्ष द्वितीय वर्ष है आपका उसके जो है और जो आपका बीए बीएससी और आपका BCom तीनों सब सब्जेक्ट जो आपके तीनों विषय जो है तीनों ग्रुप के जो बच्चे हैं इस पेपर को जो उसके आधार पाठ्यक्रम का जो पेपर जो आपके सेम ही रहते हैं। तो आपको जो इस तरीके से इस क्वेश्चन पेपर का सॉल्यूशन बीए बीएससी और साथ ही जो है BCom वाले बच्चे भी कर सकते हैं। तो इस वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखें। और साथ ही बच्चों, आप यदि इस चैनल पर पहली बार आए तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि जब भी मैं कोई नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँ आपके पेपर से सॉल्यूशन से रिलेटेड तो उसका सॉल्यूशन आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए बच्चों, वीडियो शुरू कर लेते हैं। तो देखिए, आपके देखिए बीए सेकेंड ईयर का क्वेश्चन पेपर है आधार पाठ्यक्रम का फ़र्स्ट पेपर। तो देखिए, आपको कुछ इस तरीके से क्वेश्चन नंबर वन में आपको पूछा गया था। क्वेश्चन नंबर पहले हम पूरे क्वेश्चन इसके लाइन से देखेंगे, उसके बाद हम इसके आंसर आपको प्रोवाइड करवाएँगे। तो देखिए, आपको फर्स्ट में पूछा गया था वह तोड़ती पत्थर कविता में मूल संवेदना अपने शब्दों में लिखना था। साथ ही आपको इसके अर्थ में दिमागी गुलाम निबंध पर अपने शार में आपको शब्दों में लिखने को कहा गया था। इसके दूसरे उदय आपका दूसरा प्रश्न नारित्व का अभिशाप सारांश आपको लिखना था। साथ ही बच्चों, आपको देखिए आगे आपको इसके अथवे में चौक की दावत कहानी कथा तत्वों के आधार पर आपको समीक्षा करनी थी। इसके आगे बच्चों आपका क्वेश्चन नंबर थ्री है। तो ये क्वेश्चन नंबर थ्री में आपको सूर्य के प्रकाश में अंतर्निहित रंगों और वर्णक्रमों को समझाना था। साथ ही संधि की परिभाषा अथवा में परिभाषा देते हुए उसके भेद और उदाहरण आपको समझाइए कहा गया था। इसके बाद आपका question number four doctor A P J Abdul Kalam की जीवन की विकास यात्रा का आपको वर्णन करना था कि उन्होंने कैसे अपने संघर्ष जीवन के माध्यम से जो आपको उत्कृष्ट जीवन को प्राप्त किया था। इसके बाद आपको जो इसके अथवा में समास की परिभाषा देते हुए उसके आपको प्रकारों को लिखना था। साथ ही इसके आगे क्वेश्चन नंबर फाइव है आपका, तो शिकागो सम्मेलन व्याख्यान का संदेश अपने शब्दों में आपको लिखना था। और इसके अथवा का बच्चों जो आपका क्वेश्चन है वो आपको इस पेपर से जो मेरे पास है उसमें आपका नहीं दिया हुआ है। तो इस तरीके से आपको क्वेश्चन नंबर फाइव पाँच आपको टोटल पूछे गए थे आधार पाठ्यक्रम के क्वेश्चन पेपर नंबर वन पर। तो चलिए बच्चों, इसके जो आंसर हम एक करके अब देख लेते हैं। चलिए अब आंसर हम देख लेते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर वन में आपको प्रश्न क्रमांक एक के अथवे का आंसर हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं, जिसमें आपको दिमागी गुलाब या दिमागी गुलाब जो आपको निबंध है उसके आपको सारे को लिखना था, उसके आपको जो अपने शब्दों में लिखने को कहा गया था। तो उत्तर आपको कुछ इस तरीके से लिखना है क्वेश्चन नंबर वन के अथवे का। देखिए आपको लिखना है लेखक के अनुसार, यहाँ का अनुसार हो जाएगा, दिमागी गुलाम, यह गुलामी से तात्पर्य मानसिकता दास, मानसिक दासता से है। ये मानसिक दासता प्रांतवाद, क्षेत्रवाद, जातिवाद या राष्ट्रवाद के नाम पर मनुष्य के मन मस्तिष्क को जकड़ लिया है। मनुष्य की सोच इन्हीं बातों पर टिकी है जिससे संकीर्णता की भावना ने अपना प्रभाव जमा लिया है। आगे बच्चों आपको लिखना है, देखिए इसमें आपको लिखना है, देखिए लेखक कहते हैं कि आज जो जाति सभ्यता के जितनी पुरानी होती है उसके मानसिक बंधन भी उतने ही अधिक जटिल होते हैं। हमारी सभ्यता जितनी पुरानी है उतनी ही अधिक रुकावटें भी है। आगे आपको लिखना है, हमारी आर्थिक, सामाजिक और राजनीतिक समस्याएं इतनी अधिक और जटिल है कि हम उनका कोई इल हस, हल जो है सोच नहीं सकते हैं। जब जब तक हम अपनी विचारधाराओं को बदल कर सोचने का प्रयत्न नहीं करते, उस अपने प्राचीन काल के गर्व के कारण हम अपने भूत में अपने कड़ाई से बंधे हैं कि उसमें ऊर्जा नहीं, ऊर्जा हमें ऊर्जा मिलती है। आगे बच्चों आपको लिखना है, देखिए हम अपने पूर्वजों की धार्मिक बातों को आंख मूंद कर मान लेते हैं। आज समाज में धर्म प्रचार पूर्ण रूप से नफ़े का रोजगार है। अधिकांश लोग आज इसे अपने व्यवसाय के रूप में मान रहे हैं। जी हाँ, कई लोग व्यवसाय के रूप में धर्म को जो है, धर्म प्रचार से जो है पैसा जमा रहे हैं। इसके बाद आपको लिखना है, इसके साथ साथ एक नया मत भी लगभग पचास साठ वर्षों से चल रहा है। जी हाँ, आपको लिखना है, दुनिया भर में कई लोग जो है भूत प्रेत और जादू मंत्र सबको विज्ञान से सिद्ध करने में लगे हैं। जी हाँ, क्वेश्चन नंबर वन का आंसर आपको आगे लिखना देखिए हिंदिया हिंदुस्तान का इतिहास देश और काल के हिसाब से बहुत प्राचीन है। उसी तरह इसमें पाई जाने वाली मान्यताएं, अंधविश्वास भी बहुत अधिक है। हमारे देश में विभिन्न महान ऋषि मुनि इस दिन पर हमें हमेशा अभिमान रहा है। कुछ गिने चुने राजनेता जाति पाति के मुद्दों को उठाते हैं, नहीं तो प्रायः इन ऋषि मुनियों की कद्र गुणगान करते हैं। इसीलिए राष्ट्रीयता के पथ पर चलने वालों को भी समझना चाहिए, उन्हें देश के उत्पादन के लिए इन दीवारों को गिराना होगा। आगे बच्चों आपको लिखना है, अपनी जाति पाति के धर्म के साथ घनिष्ठता रखकर कोई भी व्यक्ति दूसरी जाति वालों के लिए विश्वास पात्र नहीं बन सकता। इसलिए हमें अपनी मानसिकता, मानसिक बेड़ियों को, जकड़न को तोड़कर बाहर निकलना होगा। आज हमें बाहरी क्रांति से ज़्यादा भीतरी क्रांति, मानसिकता क्रांति की आवश्यकता है, मानसिक क्रांति की आवश्यकता है। इस तरीके से बच्चों आपको आंसर लिखना है। इस तरीके से आपको क्वेश्चन नंबर वन यहाँ पर जो है कंप्लीट होता है। तो देखिए क्वेश्चन नंबर वन का आंसर आपको पूरा यहाँ तक लिख लेना है। इस तरीके से क्वेश्चन नंबर आपका कंप्लीट होता है। चलते अपने अगले क्वेश्चन की तरफ बच्चों। अगला क्वेश्चन आपका है क्वेश्चन नंबर टू। इसके बाद बच्चों आपका अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू। देखिए क्वेश्चन नंबर टू में आपको देखिए क्वेश्चन नंबर दो के आंसर का आंसर हमने आपको यहाँ प्रोवाइड करवाया, जिसमें नारित्व के अब जो नारित्व में आपको जो आ, जो है आपको जो है लिखना था, आपको जो इसमें अपने शब्दों में जो है क्वेश्चन नंबर टू में आपको नारित्व के बारे में लिखने को कहा गया। चलिए क्वेश्चन नंबर टू का हम आंसर देख लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर टू के आंसर में आपको लिखना है, देखिए नारित्व के अभिशाप निबंध में लेखिका महादेवी वर्मा ने भारतीय नारी की दशा का जो है मर्म स्पर्शी वर्णन किया है।
नारी की गौरव गाथा से चाहे आकाश गूंज रहा हो या उसके पतन से पाताल कांप उठा हो, उत्कर्ष तथा अपवर्ष दोनों इतिहास से जो है उसने अपने आंसुओं से लिखे हैं। जहाँ महादेवी वर्मा जी ने जो है इस रचना को किया है। प्राचीन से प्राचीनतम काल में उनके संयम, बलिदान, त्याग को पुरुष समाज ने उनकी दुर्बलता माना है और अपना अधिकार माना। जी हाँ, आगे आपको लिखना अग्नि में बैठकर अपने आप को प्रति प्राण प्रामाणित करने वाली स्फटिक से स्वच्छ सीता में नारी की अनंत युग, युगों की वेदना साकार हो गई। उसे भागते हुए युग ने अपने भौगोलिक कृति, अपने मनुष्य तत्व की सूक्ष्म सीमा में बंधे विशाल देवत्व और एक बार मुड़कर देखने का भी कष्ट सहा। इसके बाद आपको लिखना है, दीन माता का वध हुए ना पराक्रमी परशुराम का हृदय पिघला, ना सीता को हिंदी में समाहित करते हुए राम का हृदय विदीर्ण हुआ। इसके बाद बच्चों आपको लिखना है, जीवित एक जीवित व्यक्ति इतना कठोर त्याग, इतना निर्मम बलिदान दूसरा हृदयवान व्यक्ति को इतने अकातर भाव से स्वीकार कर सकता है, यह कल्पना भी क्लेश कर देती है। वास्तविकता का तो कहीं कहानी ही का। आपको आगे लिखना है, इस विषमता का कारण केवल एक ही कहा जा सकता है, दुर्बलता, जिसका प्राय कोमलता के नाम से नामकरण किया जाता है और इस दुर्बलता को वह अपना अलंकार समझती रहने के कारण त्यागती पर त्यागने पर उद्धत नहीं होती। उसके विचार से इसके बिना नारित्व अधूरा है। दुर्बलता मनुष्य जीवन का अभिशाप रही है, पर शरीर और मन दोनों से संबंध रखने वाली दुर्बलता में कौन सा घोत्तर अभितार है, यह कठिन है। इस तरीके से बच्चों क्वेश्चन नंबर टू का आंसर आपको यहाँ तक लिख लेना। क्वेश्चन नंबर टू आपका कंप्लीट होता है। यही क्वेश्चन के आंसर में आपको डाउट्स है तो आज नीचे कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर सकते हैं। चलिए आपका अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर थ्री हम देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, क्वेश्चन नंबर थ्री में अथवे का आंसर हमने आपको प्रोवाइड करवाया, जिसमें आपको संधि के बारे में पूछा गया है, उसके प्रकारों को आपको वर्णन करना था। चलिए इसका आंसर हम देख लेते हैं। देखिए आंसर कुछ इस तरीके से लिखना है बच्चों आपको। देखिए संधि शम धन शब्द का अर्थ मेल या जोड़ है। दो निकटवर्ती वर्णों के परस्पर मेल से जो विकार परिवर्तन होता है वह संधि कहलाता है। आगे लिखना है आपको संस्कृत, हिंदी एवं अन्य भाषाओं में परस्पर स्वरों या वर्णों के मेल से जो विकार जो है विकार को संधि कहते हैं। जैसे शमधन तोष बराबर आपका संतोष, देवधर इंद्र बराबर देव भान देवेंद्र, भानुधन उदन बराबर आपका भानुदय हो जाएगा। इस तरीके से लिखना है। आगे आपको बच्चों लिखना है संधि के नियम केवल भारतीय भाषाओं में ही नहीं बल्कि कोरियासी जैसी यूराल आल्टिक परिवार की भाषाओं में भी है। जिस प्रकार देखिए आपको लिखना है, जिस प्रकार नीला और लाल मिलकर बैगनी रंग बन जाता है, उसी प्रकार संधि एक प्राकृतिक या सहज क्रिया है।
इसके आगे आपको लिखना है संधि के भेद। देखिए संगीत संधि के भेद, तो संधि आपकी मुख्य तीन प्रकार की होती है और तीन ही प्रकार की होती है, जिसमें आपको पहला स्वर संधि है जिसे अच संधि भी कहा जाता है, दूसरा आपका व्यंजन संधि जिसे हल संधि कहा जाता है, तीसरा आपका विसर्ग संधि हो जाता है। इस तरीके से आपको संधि के भेद, इसमें आपको इसका थोड़ा थोड़ा वर्णन कर लेना है। इसके आपके प्रकार है आपकी स्वर संधि। आपको देखिए स्वर संधि, स्वर संधि में आपको लिखना है दो स्वरों के मेल से होने वाले विकार परिवर्तन को स्वर संधि कहते हैं। जैसे विद्याधन हालय बराबर विद्यालय। जी हाँ, इसका जो दो स्वर इसमें जो लास्ट में आपको पहला ये आपका आज जो स्वर है, इसमें पहले भी आपका स्वर है। इस तरीके से आपका स्वर संधि का उदाहरण है। इसके आगे आपको स्वर संधि के भी पांच प्रकार होते हैं, जिनमें आपको पहला हो जाएगा दीर्घ संधि, दूसरा हो जाएगा आपको गुण संधि, इसके बाद आपको अगला लिखना है देखिए वृद्धि संधि, चौथा आपका हो जाएगा देखिए यण संधि और पांचवा आपको अयादि संधि। इस तरीके से स्वर संधि के प्रकार होते हैं। इसके बाद बच्चों आपका व्यंजन संधि अगला, देखिए अगला प्रकार पे आपको व्यंजन संधि लिखना है। मुख्य आपके तीन प्रकार की होती है। तो व्यंजन संधि का व्यंजन व्यंजन से अथवा किसी स्वर से मेल होने पर जो परिवर्तन होता है उसे व्यंजन संधि कहते हैं। जैसे शरद धन चंद्र बराबर शरद चंद्र उज्ज्वल, इस तरीके से आपको लिखना है। उत धन ज्वल बराबर आपका उज्ज्वल हो जाएगा। इस तरीके से आगे आपको लिखना है स्वर व्यंजन संधि में आपको लिखना है, देखिए आपके उसके रूल क में आपको डालना है, किसी वर्ग के पहले क च ट त प का मेल किसी वर्ग के तीसरे अथवा चौथे वर्ण या य र ल व ह या किसी स्वर से हो जाए तो क का जो है ग हो जाता है, च को ट ज और ट को ड और प को ब हो जाता है। जैसे जो आपको इधर उदाहरण दिए गए हैं नीचे, तो देखिए आपको लिखना है क क दिग्धन गज बराबर दिग्गज, क ई वागधन गी धन वागधन ईस बराबर वागीश, च अ तो ज अच, तो देखिए ज अच अच धन अंत बराबर अजंत, ट आ ग डा हो जाता है। जैसे सट धन आनन बराबर शटानन। इसी के साथ ही आपका प का प धन ज का आपका ज हो जाएगा। तो देखिए अप धन ज बराबर अब ज, इस तरीके से आपका हो जाता है। इसके बाद आपका अगला पॉइंट है इसके प्रकार में विसर्ग संधि। से विसर्ग संधि देखिए, विसर्ग संधि विसर्ग के बाद स्वर या व्यंजन आने पर विसर्ग में जो विकार होता है उसे विसर्ग संधि कहते हैं। जैसे मनः धन अनुकूल बराबर मनोकूल। जी हाँ, इसमें जो इसके लास्ट में जो है आपको विसर्ग देखने को मिल रहा है, तो इस तरीके से विसर्ग संधि होता है। इसमें जो आपके रूल्स हैं इसके आपको लिखना है, विसर्ग के पहले यदि अ और बाद में जो भी अ आ अथवा वर्ग के तीसरे चौथे पांचवें वर्ण य र ल व हो तो विसर्ग का ओ हो जाता है। जी हाँ, जैसे आपको मनधन अनुकूल बराबर मनोकूल हो जाएगा। जी हाँ, जैसे आपको ओ हो जाए हो ओ हो जाता है इसका। इसके बाद आपको अधधन गति बराबर अधोगति, मन मनधन बल बराबर मनोबल, इस तरीके से आपको लिखना है। इसके दूसरे रूल में आपको लिखना है बच्चों, देखिए विसर्ग के पहले अ या आ को छोड़कर कोई स्वर हो तो बाद में कोई स्वर हो, वर्ग के तीसरे चौथे पांचवें वर्ण य र ल व ह में कोई हो तो विसर्ग का र से र हो जाता है। जैसे आपको आगे लिखना है, देखिए निधन हार बराबर निराहार निधन आशा बराबर निराशा, निधन धन बराबर निर्धन। इस तरीके से बच्चों क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर आपको यहाँ तक लिख लेना है। इस तरीके से क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर आपका कंप्लीट होता है। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। चलिए क्वेश्चन इसके बाद बच्चों आपका अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर। देखिए क्वेश्चन नंबर फोर में आपको एपीजे अब्दुल कलाम जी हैं, जो भारत के जो राष्ट्रपति रह चुके हैं पूर्व, तो जो उनके जो उनके जीवन यात्रा का आपको वर्णन करने को कहा गया। तो चलिए क्वेश्चन नंबर फोर का फोर का आंसर हम देख लेते हैं। तो आपको लिखना है अब्दुल फकीर जैनुल आब्दीन अब्दुल कलाम, अंग्रेजी जो है एपीजे अब्दुल कलाम पंद्रह अक्टूबर 1931 इनका जन्म है, सत्ताईस जुलाई 2015 इनकी जो मृत्यु है। जी हाँ, इसको आपको आगे लिखना है। इन्हें मिसाइल मैन और जनता के राष्ट्रपति के नाम से जाना जाता है। भारतीय गणतंत्र के ग्यारहवें निर्वाचित राष्ट्रपति थे। जी हाँ, आपको आगे लिखना है वे राष्ट्रपति के पूर्व राष्ट्रपति जाने माने वैज्ञानिक और अभियंता इंजीनियर के रूप में विख्यात थे। इन्होंने सिखाया जीवन में चाहे जैसी भी परिस्थिति क्यों ना हो, पर जब आप अपने सपनों को पूरा करने की ठान लेते हैं तो उन्हें पूरा करके ही रहते हैं। अब्दुल कलाम मऊ मसऊदी के विचार आज भी युवा युवा पीढ़ी को आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करते हैं। जी हाँ, इस तरीके से लिखना है। आगे बच्चों आपको देखिए एपीजे अब्दुल कलाम कुछ इस तरीके से दिखते थे। आपको ये हमने चित्र प्रोवाइड कर दिया, आपको इसको देखकर सिर्फ जो है आपको समझने के लिए आपको प्रोवाइड किया गया है, आपको इसको बनाना नहीं है। आगे आपको लिखना है देखिए इसी में इनके जन्म के बारे में। जी हाँ, इनके यात्रा वर्णन आपको कहा गया तो देखिए पंद्रह अक्टूबर 1931 को धनुषकोडी गांव रामेश्वरम तमिलनाडु में एक मध्यम वर्ग मुस्लिम अंसार परिवार में इनका जन्म हुआ। इनके पिता जैनुल आब्दीन ना तो ज़्यादा पढ़े लिखे थे ना ही पैसे वाले थे। इनके पिता मछुआरों को नाव किराए पर दिया करते थे। आगे आपको लिखना है अब्दुल कलाम संयुक्त परिवार में रहते थे। परिवार की सदस्य संख्या का अनुमान इस बात से लगाया जा सकता कि वह स्वयं पांच भाई है और पांच बहन थे और घर में जो तीन परिवार रहा करते थे। आगे आपको लिखना है देखिए बच्चों अब्दुल कलाम के जीवन पर इनके पिता पर बहुत गहरा प्रभाव रहा। वे भले ही पढ़े लिखे नहीं थे लेकिन उनकी लगन और उनके दिए गए संस्कार अब्दुल कलाम को बहुत काम आए। आगे आपको लिखना है पाँच वर्ष की अवस्था में रामेश्वर के पंचायत के प्राथमिक विद्यालय में उनकी शिक्षा दीक्षा का संस्कार हुआ। इसके बाद आपको लिखना है उनके शिक्षक इराईदुराई सोलोमन ने उनसे कहा था कि जीवन में सफलता तथा अनुकूल परिणाम प्राप्त करने के लिए तीव्र इच्छा, आस्था, उपेक्षा तथा तीन शक्तियों को भलीभांति समझ लेना है और उन प्रभुत्व स्थापित करना चाहिए। पांचवीं कक्षा में पढ़ते पढ़ते उनके अध्यापक उन्हें पक्षी के उड़ने के तरीके की जानकारी दे रहे थे, लेकिन जब छात्रों को समझ नहीं आया तो अध्यापक ने उन्हें समुद्र तट ले गए, जहां उन्हें उड़ते हुए पक्षी को दिखाकर अच्छे से समझाया। इन्हीं पक्षियों को देखकर कलाम ने तय कर लिया कि उनको भविष्य में विमान विज्ञान में ही जाना है। आगे आपको लिखना है बच्चों, कलाम के गणित अध्यापक, जी हाँ अध्यापक सुबह ट्यूशन लेते थे, इसलिए वह सुबह चार बजे गणित की ट्यूशन पढ़ने जाते थे। इस तरीके से आपको लिखना है। देखिए इस तरीके से आपको लिखना है। आगे आपको लिखना है देखिए अब्दुल कलाम ने अपनी प्रारंभिक शिक्षा जारी करने के लिए अखबार वितरित करने का कार्य किया था। कलाम ने उन्नीस सौ पचासी में मद्रास इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी से अंतरिक्ष विज्ञान में स्नातक की उपलब्धियाँ प्राप्त की। स्नातक होने के बाद उन्होंने हॉवरक्राफ्ट परियोजना पर काम करने के लिए भारतीय रक्षा अनुसंधान एवं विकास संस्थान में प्रवेश किया। आगे बच्चों आपको लिखना है उन्नीस सौ बासठ में वे भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन में आए, जहां उन्होंने सफलतापूर्वक कई उपग्रह प्रेक्षण परियोजनाओं में अपनी भूमिका निभाई। आगे आपको लिखना है परियोजना निर्देशक के रूप में भारत की स्वदेशी उपग्रह प्रेक्षण यान एस एल वी थ्री के वो निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, जिससे जुलाई उन्नीस सौ बयासी में रोहिणी उपग्रह सफलतापूर्वक अंतरिक्ष में प्रेक्षित किया गया था। इस तरीके से बच्चों क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर आपको यहाँ तक लिख लेना है। जो अब्दुल कलाम जी की जीवन यात्रा का वर्णन आपको पूरा यहाँ तक कर लेना है। इस तरीके से क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर आपको कंप्लीट कर, कर दिया करवा दिया गया है। चलते हैं अपने next question, question number five की तरफ। के बाद बच्चों आपका अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव। देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव में आपको शिकागो सम्मेलन के बारे में लिखने को कहा गया था। जी हाँ, शिकागो सम्मेलन के बारे में आपको लिखने को कहा गया था क्वेश्चन नंबर फाइव में। तो देखिए आंसर कुछ इस तरीके से लिखना है। स्वामी विवेकानंद जो शिकागो शिकागो सम्मेलन में जो अपने भाषण दिए थे तो उसको आपको कुछ इस प्रकार से लिख लेना है। देखिए स्वामी विवेकानंद ने ग्यारह सितंबर अठारह सौ तिरानवे को शिकागो अमेरिका में हुए विश्व धर्म सम्मेलन में एक बेहद चर्चित भाषण दिया था। उसमें आपको लिखा विवेकानंद का जब भी जिक्र आता है इनके भाषण की चर्चा जरूर होती है। तो देखिए आपको देखिए आपको इस तरीके से लिखना है। आपको जो है ये जो शिकागो सम्मेलन में जो आ, स्वामी विवेकानंद ने जो भाषण दिया था आपको इसमें ये पूरा लिख लेना है। तो देखिए उन्होंने कहा था अमेरिका के बहनों और भाइयों, जी हाँ उन्होंने कहा था अमेरिका के बहनों और भाइयों, आपके इस स्नेह और जोरदार स्वागत से मेरा हृदय अपार से हर्ष भर गया है। मैं आपकी दुनिया की सबसे प्राचीन संत परंपरा की तरफ से धन्यवाद देता हूँ। मैं आपको सभी धर्म के जननी की तरफ धन्यवाद देता हूँ और सभी जाति संप्रदाय के लाखों करोड़ों हिंदुओं की तरफ से आपका आभार व्यक्त करता हूँ। आगे विवेकानंद जी ने कहता है मेरा धन्यवाद कुछ वक्ताओं को जिन्होंने इस मंच से कहा कि दुनिया में सहनशीलता का विचार सुदूर पूरब के देशों में फैला है। मुझे गर्व है कि मैं एक ऐसे धर्म से हूँ जिसने पूरी दुनिया में सहनशीलता और सार्वभौमिक स्वीकृति का पाठ पढ़ाया है। हम सिर्फ सार्वभौमिक सहनशीलता में ही विश्वास नहीं रखते, बल्कि हम विश्व के सभी धर्मों को सत्य रूप में स्वीकार करते हैं। आगे बच्चों आपको लिखना है इसी में देखिए उन्होंने कहा था कि मुझे गर्व है कि मैं एक ऐसे देश से हूँ जिसने इस धरती पे सभी देशों और धर्मों के परेशान और सताए गए लोगों को शरण दी है। मुझे यह बताते हुए गर्व हो रहा है कि हमने अपने हृदय इसराइलों की पवित्र स्मृतियों संजो कर रखी है, जिसके धर्म सम्मेलन को रोमन हमलावरों ने तोड़ तोड़ कर सजे खंड खंडहर बना दिया है। इसके आगे बच्चों आपको लिखना है, और तब उन्होंने दक्षिण भारत में शरण ली थी। मुझे इस बात का गर्व है कि मैं ऐसे धर्म से हूँ जिसने महान पारसी धर्म के लोगों को शरण दी है। अभी तो मैं उन्हें पाल पोस रहा हूँ। भाइयों, मैं आपको एक श्लोक की कुछ पंक्तियाँ सुनाना चाहूँगा। जी हाँ, उन्होंने पंक्तियाँ सुनाई थी जिसने मैंने बचपन से स्मरण किया और दोहराया, जो रोज रोज करोड़ों लोगों द्वारा हर दिन दोहराया जाता है। जिस तरह अलग अलग स्रोतों से निकलने वाली विभिन्न नदियाँ अंत में समुद्र में जाकर मिलती है, उसी तरह मनुष्य अपनी इच्छाओं के अनुरूप अलग अलग मार्ग चुनता है। वे भले ही सीधा टेढ़े मेढ़े लगे, पर सभी भगवान तक ही जाते हैं। वर्तमान सम्मेलन जो कि आज तक की सबसे पवित्र सभाओं में से एक है, उन्होंने कहा था इसमें गीता में बताए गए इस सिद्धांत का प्रमाण है, जो भी मुझे आज तक चाहे वह कैसा भी हो, मैं उस तक पहुंचता हूँ। लोग चाहे कोई भी रास्ता चुने, आखिर मैं मुझ तक ही पहुंचते हैं। इस तरीके से बच्चों आगे आपको लिखना, देखिए सांप्रदायिकता, कट्टरवादिता और इसके भयानक वंशज हठधर्मिता लंबे समय से पृथ्वी के अपने शिकंजे में जकड़े हुए हैं। इन्होंने पृथ्वी को हिंसा से भर दिया है। कितनी बारी धरती खून से लाल हुई, कितनी भारी सभ्यताओं का विनाश हुआ, न जाने कितने देश नष्ट हुए। इस तरीके से आपको जो है क्वेश्चन नंबर फाइव में शिकागो विश्व धर्म सम्मेलन का आपको जो स्वामी विवेकानंद का भाषण को आपको वर्णन कर लेना है। इस तरीके से आपका क्वेश्चन नंबर फाइव यहाँ पर जो है कंप्लीट होता है। मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट वीडियो में। और साथ ही यदि जो है आप इस किसी भी क्वेश्चन के आंसर से आप श्योर नहीं है तो आप उसे हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। और साथ ही इस जो है सॉल्यूशन का पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दिया हुआ है, वहाँ आप जो क्लिक करके आप सारे क्वेश्चन पेपर के आप ज्वाइन हो सकते हैं। साथ ही आप सारे क्वेश्चन के जो है आंसर कर सकते हैं। हो सकता है कि हम आपको पीडीएफ प्रोवाइड कर दें। तो मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट सॉल्यूशन के साथ। जब तक जय हिंद, टेक केयर, बाय बाय।